तो हेलो दोस्तों वेलकम टू न्यूव वीडियो आ सकर तो आप से बच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई इच्छे से कर रहे होंगे तो दोस्तों मैं अभी लेटेस्ट कोर्शन पेपर लेके आया हूँ कैमिस्ट्री का क्लास्ट वेल्थ का अभी दोजार तेईस एपरल का है यह यह लेटेस्ट है मैं अभी आपको इसकी सॉलिशन दिखाऊंगा अब वीडियो में बने रहना प्लीज तभी आपको समझाएगा कि मैं कैसा समझा रहो अगर आप स्टार्टिंग देखके हड़ जाओगे तो आपको पता नहीं चलेगा मैं कैसा बढ़ाता हूँ तो एक्स्प्लेनेशन ऑफ प्रेजेंस ऑफ थ्री अंपेड इलेक्ट्रोइन नाइट्रोजन एक्टम कैन वी गिवन बाए हंट्स रूल अभी दोस्तों यह मैं आपको बता दे रहा हूँ टिक डारेक्ट ठीक है जो दो माक्स वाले वह मैं आपको एक्स्प्लेन करूं अच्छ बन होता है तो लेम्डा बराबर एच अपॉन एमवी यह फॉर्मूला लगाओ यहां से लेम्डा की वैल्यू आजेगी 6.6 इंटू टैंक के पावर माइनस 34 फाइस्ट आंसर आगया ठीक है सैकेंड हो गया थार्ड वीच आफ फॉलूइंग गैसेज फिल हैप आइस टेट सब्सक्राइब डिफ्यूजन एनस 3 का होता है एंसी के वाले दोस्त अभी मैं आपको ऐसे बता दे रहा हूं आपको चैप्टर पढ़ना पड़ेगा तभी आप समझ पाओ गई है बाकि मैं दो मांक्स वाले आपको एकदम अच्छे एकस्प्लीन करूंगा क्योंकि आप पा तो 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 ठीक है दा डिग्री ओफ डिएस्टीएशन ओव फीक एलेक्रोलाइट इंक्रीज वीक एलेक्रोलाइट कर डिसोसियेशन कब बढ़ता है जब डिलूशन बढ़ाएंगे हम ठीक है डिसोसियेशन मतलो घुलना ठीक है विचाओदा फॉलविंग स्टेटमेंश टू फॉर एलेक्रोकेमिकल सेल फॉंड बाइ कॉंबिनेशन ओफ हीड्रोजन एलेक्रोड और कॉपर एलेक्रोड हाइड्रोजन एनोड पे होगा और कॉपर कैथोड पे होगा आप हिंदी में पढ़ सकते हो ठीक है अभी विचाओदा फॉल्विंग कार्बोन डिकंपोसिस अट्लो टेंपरिचर बेरियम कार्बोनेट होगा ठीक है दोस्तों बेरियम कार्बोनेट वैन कॉपर रियक्ट विद एस्टू एसफोर तो रियक्शन यहाला होगा स्यू एसफोर एसोटू और जब भी आपको यह लगे ना देखो एसोफोर जहां पी होगा ना एसोटू पक्का निकलेगा इट्रिक है